Mutual fund mutual fund mutual fund जहां देखो आपको सब बता रहे हैं कि कौन सा म्यूचुअल फंड खरीदना चाहिए, लेकिन यह कोई नहीं बता रहा है कि कौन सा म्यूचुअल फंड नहीं खरीदना चाहिए। इन्वेस्ट करते टाइम कहां पैसे लगाने हैं, इससे ज्यादा जरूरी है कि कहां पैसे नहीं लगाने हैं। हो सकता है आपने भी कोई ऐसा म्यूचुअल फंड खरीदा हो जो आपको नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि यह झूठ बोला जाता है कि सारे म्यूचुअल फंड आपको प्रॉफिट देते हैं। कहीं म्यूचुअल फंड आपको प्रॉफिट से ज्यादा नुकसान भी देते हैं। आजकल सब म्यूचुअल फंड्स के पीछे भाग रहे हैं, तो इसलिए आपका जानना और भी जरूरी है कि किन म्यूचुअल फंड से आपको दूर रहना है। तो इसलिए दोस्तों मैं आज आपके लिए लेके आया हूं सात ऐसे म्यूचुअल फंड्स जिससे आपको दूर रहना है और उनमें इन्वेस्ट नहीं करना है, तो ही आप एक प्रॉफिटेबल पोर्टफोलियो बना पाएंगे इन द लॉन्ग रन। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना और सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं हर हफ्ते आपके लिए ऐसी ही धमाकेदार वीडियो लेके आता हूं। हेलो, हाय एंड नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट हार्दिक और हमारी लिस्ट में जो पहला म्यूचुअल फंड है जिसमें आपको इन्वेस्ट नहीं करना है वो है multi cap fund. Multi cap fund वो होता है जो लार्ज कैप, मीडियम कैप और स्मॉल कैप तीनों में इन्वेस्ट करता है। सेबी के न्यू रूल्स के हिसाब से किसी भी मल्टी कैप फंड को 25% लार्ज कैप में, 25% मीडियम में और 25% स्मॉल कैप फंड में इन्वेस्ट करना मैंडेटरी है, यानी उसको करना ही पड़ेगा, और बाकी 25% वो किसी भी फंड में इन्वेस्ट कर सकता है। इससे क्या होता है कि फंड मैनेजर के हाथ बन जाते हैं कि उसको 25% तीनों में इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा, चाहे प्रॉफिट हो या ना हो। तो इसके बदले आप क्या कर सकते हैं कि फ्लेक्सी कैप फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि फ्लेक्सी कैप फंड्स में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती। इसमें फंड मैनेजर जितना चाहे उतने प्रपोर्शन में किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकता है, जैसे 50% लार्ज कैप में, 30% स्मॉल कैप में, 15% मीडियम कैप में, एक्सेट्रा। दूसरा फंड जिससे आपको दूर रहना है वो है balance and hybrid fund. Balance और हाइब्रिड फंड वो होते हैं जहां आपको पागल बना के आपसे ज्यादा कमीशन चार्ज की जाती है। जी हां दोस्तों, ये कहते हैं कि हमने आपके कुछ पैसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर दिए जहां ज्यादा रिस्क होता है, और कुछ पैसे आपके डेट या इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट कर दिए जहां कम रिस्क होता है, और इससे आपका रिस्क बैलेंस हो गया। लेकिन अब आती है असली बात, इक्विटी में इन्वेस्ट करने पे म्यूचुअल फंड कंपनीज को ज्यादा कमीशन मिलती है और दूसरी चीजों में कम। तो ये हाइब्रिड और बैलेंस फंड में ये थोड़ा पार्ट इक्विटी में इन्वेस्ट करते हैं और थोड़ा दूसरी चीजों में, लेकिन कमीशन इक्विटी वाली चार्ज करते हैं। इससे आपके और मेरे जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स को घाटा होता है, इसलिए इस फंड से दूर रहिए। अब आते हैं अपने थर्ड फंड पे जिससे आपको दूर रहना है, वो है लार्ज कैप फंड्स। ये सुन के कई लोगों को शौक लग गया होगा। इसका रीजन ये है कि पहले लार्ज कैप फंड सिर्फ नाम के ही लार्ज होते थे, क्योंकि वो अपना नाम तो लार्ज कैप फंड रखते थे, लेकिन अपने फंड का सिर्फ छोटा सा हिस्सा यानी 40 या 50% ही सिर्फ लार्ज कैप में डालते थे, बाकी सब मीडियम और स्मॉल में डाल देते थे, जिससे रिस्क बढ़ जाता था। लेकिन अब सेबी के न्यू रूल्स के हिसाब से लार्ज कैप फंड्स को अपना 80% अमाउंट लार्ज कैप स्टॉक्स में ही इन्वेस्ट करना मैंडेटरी है, यानी करना ही पड़ेगा। और लार्ज कैप में भी सिर्फ टॉप 100 कंपनीज आएंगी मार्केट कैप के हिसाब से, यानी जो टॉप 100 कंपनीज है। तो अब इससे क्या हुआ कि जितने भी लार्ज कैप फंड हैं, जैसे SBI large cap fund, HDFC या जितने भी हैं, वो सब के सब इन्हीं 100 कंपनीज में इन्वेस्ट करेंगे। तो जब सबने इन्हीं 100 कंपनीज में इन्वेस्ट करना है तो मैं 1% एक्स्ट्रा फीस किस बात की दूं? क्यों ना मैं इसको छोड़ के सीधा लार्ज कैप इंडेक्स फंड ही बाय कर लूं, उसमें मेरी 1% फीस बचेगी जो मुझे इन mutual fund में देनी है। तो इसलिए लार्ज कैप फंड की जगह large cap index fund buy कीजिए, उसमें आपका 1% कमीशन बचेगा। अब आते हैं फोर्थ फंड पे जिससे आपको दूर रहना है, वो है sectoral and thematic funds. Sectoral या थीमेटिक फंड्स वो होते हैं जो किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर में ही इन्वेस्ट करते हैं, जैसे सिर्फ फार्मा की कंपनीज में ही इन्वेस्ट करेंगे या आईटी की कंपनीज में ही इन्वेस्ट करेंगे। सेबी की गाइडलाइंस के हिसाब से इन फंड्स को अपना 80% अमाउंट किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर में ही इन्वेस्ट करना होता है। जैसे 80% अमाउंट फार्मा में कर दिया, 80% अमाउंट आईटी की कंपनीज में कर दिया। लेकिन ये फंड सबसे रिस्की होता है क्योंकि ये फंड एकदम से ऊपर चला जाता है और तभी सब अट्रैक्ट होके इसमें पैसा लगा देते हैं। फिर वही फंड एकदम से नीचे भी आ जाता है जब थोड़ा सा भी एक सेक्टर पे रिस्क आता है। जैसे फार्मा पे रिस्क आया तो पूरा का पूरा फंड ही नीचे आ जाएगा। सिर्फ एक ही सेक्टर में इन्वेस्टमेंट होने की वजह से यह स्टॉक उस पर डिपेंड हो जाता है। जैसे बाकी mutual fund की बात करेंगे तो इसमें एक फार्मा का, एक आईटी का, एक फाइनेंस का, एक्सेट्रा, लेकिन इसमें 80% एक ही सेक्टर में है, तो अगर वो हिला तो सब गया। अब आते हैं फिफ्थ mutual fund पे जिससे आपको दूर रहना है, वो है मिड कैप फंड। एक होता है मिड कैप फंड्स और एक होता है large and mid cap funds. आपको मिड कैप फंड्स की जगह large and mid cap funds में इन्वेस्ट करना है, क्योंकि सेबी की गाइडलाइंस के हिसाब से मिड कैप फंड को अपना 80% हिस्सा मिड कैप स्टॉक्स में ही इन्वेस्ट करना मैंडेटरी है, यानी करना ही पड़ेगा। टॉप 100 कंपनीज तो हो गई लार्ज कैप फंड, तो 101 से लेकर 250 तक, यानी 101 से लेकर 250 कंपनी जो होती हैं वो सारी की सारी मिड कैप कंपनीज होती हैं। तो जितने भी मिड कैप फंड हैं वो सारे इन 150 कंपनीज में ही इन्वेस्ट करेंगे, यानी 101 से लेकर 250 तक जो भी कंपनीज है 150 कंपनी, तो इससे रिटर्न भी लिमिटेड मिलेगा। तो इसलिए इसकी जगह आप large and mid cap companies में इन्वेस्ट करें, क्योंकि इससे फंड मैनेजर को सिर्फ 101 से लेकर 250 कंपनीज ही नहीं, एक से लेकर 250 कंपनीज में इन्वेस्ट कर सकता है, यानी पूरी 250 कंपनीज में इन्वेस्ट कर सकता है। पहले मिड कैप में सिर्फ 150 कंपनी में इन्वेस्ट कर सकता है। इससे फंड मैनेजर के लिए और ऑप्शंस खुलेंगी और वो लार्ज और मीडियम जिसमें ज्यादा प्रॉफिट होगा उसमें इन्वेस्ट करके आपको भी ज्यादा प्रॉफिट दे सकता है। अब आते हैं सिक्स mutual fund पे जिससे आपको दूर रहना है, उसको कहते हैं न्यू फंड ऑफरिंग, इसको एनएफओ भी कहते हैं। जैसे आईपीओ होता है वैसे ही एनएफओ होता है, न्यू फंड ऑफरिंग। इसका मतलब होता है कि जब कोई न्यू फंड लॉन्च होता है तो उसको एनएफओ कहते हैं। लेकिन जब भी कोई नया फंड लॉन्च होता है आपको उससे दूर रहना चाहिए, चाहे वो जितनी भी मार्केटिंग और एडवर्टाइजमेंट कर ले। आपको उसकी एड या हाइप देख के उसके पीछे भागना नहीं है। पहले आपको उसको दो या तीन साल वॉच करना चाहिए कि उस फंड में दम है कि नहीं, जैसा वो क्लेम कर रहा है वैसा वो कर सकता है कि नहीं, उसको अपने आप को प्रूव करने दें, फिर उसके बाद ही आप उसमें invest करें। अब आते हैं अपने आखिरी फंड पे, वो है फंड्स ऑफ फंड्स। ये फंड से हर mutual fund investor को दूर रहना चाहिए। जैसे mutual fund में हमें खुद स्टॉक्स ना सेलेक्ट करने पड़े, इसलिए आपके और मेरे जैसे रिटेल इन्वेस्टर पैसा इकट्ठा करके एक एक्सपर्ट फंड मैनेजर को पैसे दे देते हैं और वो हमारी तरफ से स्टॉक्स में invest करता है और कुछ कमीशन चार्ज करता है। उसी तरह फंड ऑफ फंड में आपके और मेरे जैसे कई इन्वेस्टर पैसा इकट्ठा करके एक एक्सपर्ट को देते हैं जो हमारी तरफ से म्यूचुअल फंड खरीदता है। पर इसकी जरूरत क्या है? इसमें आपकी डबल कमीशन लगती है, एक तो इसकी कमीशन फंड्स ऑफ फंड्स की और एक म्यूचुअल फंड की कमीशन। हम लोग इतने समझदार हो चुके हैं कि खुद म्यूचुअल फंड खरीद सकते हैं सिर्फ एक क्लिक में किसी भी ऐप से, तो हमें इस फंड की कोई जरूरत नहीं है। इसलिए इस फंड से दूर रहिए, चाहे जितनी भी मार्केटिंग करें। ये थे कुछ mutual funds जो आपको हर हालत में अवॉइड करने चाहिए। अब मिलेंगे ऐसी ही अगली इंटरेस्टिंग येट इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel which is Money Ride.